हेलो भाई लोग आई होप आप सब बढ़िया होंगे। तो आज का वीडियो रहेगा कौन से कौन से ऐसे पार्ट हैं जो जब भी आप कार की सर्विस कराएँ तब आपको चेंज करने चाहिए और कौन से ऐसे पार्ट हैं जिन पे आपको ध्यान देना चाहिए और कौन से ऐसे पार्ट हैं जिनको चेंज करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो देखिए, सबसे पहले स्टार्ट करते हैं। जब भी आप अपनी गाड़ी की सर्विस करते हैं तो उसमें आपको कौन सी चीज़ रिप्लेस करनी चाहिए। तो सबसे पहली चीज़ जो आपको चेंज करनी है वो आ जाता है आपकी गाड़ी का engine oil. देखिए, engine oil का ऐसा रहता है ना कि कई engine oil होता है यूजुअली दस हज़ार किलोमीटर में आपको चेंज करना होता है, लेकिन अगर आप कंपनी का ही engine oil यूज़ कर रहे हैं जो कंपनी से आता है तो आपको अपनी गाड़ी के यूज़र मैनुअल में पढ़ लेना चाहिए कि उसको आपको कब चेंज करना चाहिए। लेकिन अगर आप बाहर से लेकर चेंज करते हैं तो उसमें आपको पाँच हज़ार, दस हज़ार किलोमीटर जितना भी रिकमेंडेड हो उसमें आपको चेंज कर लेना है। और आपकी गाड़ी ज़्यादा चलती है, आप लगातार गाड़ी चल, आपकी गाड़ी बहुत ज़्यादा चलती है तो आपको लगातार उसमें चेक करना, मतलब एक महीने दो महीने में आपको चेक कर लेना है कि ऑयल लेवल कम तो नहीं जा रहा है। वैसे जाता नहीं है, बट आपकी गाड़ी अगर ज़्यादा पुरानी है तो अगर थोड़ा बहुत कम जा रहा है, थोड़ा बहुत अगर कम हो रहा है तो आप उसको टॉपअप कर सकते हैं सेम उसी ग्रेड के साथ जो आपने डाला हुआ है। वैसे अगर ज़्यादा कम हो रहा है तो फिर आप उसको दिखा लीजिए, वो कोई दिक्कत हो सकती है। इसके बाद दूसरी चीज़ आ जाती है, वो आपके सर्विसिंग में ही होगी, वो आ जाती है गाड़ी के स्पार्क प्लग। देखिए, स्पार्क प्लग यूजुअली पैंतीस हज़ार चालीस हज़ार किलोमीटर आप आसानी से चला सकते हैं, वो बाकी डिपेंड करता है आपकी गाड़ी के स्पार्क प्लग की कंडीशन में। अब मैं आपके साथ एक इंपॉर्टेंट चीज़ शेयर कर रहा हूँ। देखिए, जब भी आप गाड़ी में नया स्पार्क प्लग डलवाते हैं ना, तो उसको कभी भी जो घरों में यूज़ होने वाले सैंड पेपर्स होते हैं उनसे क्लीन मत कीजिए। रीज़न ये रहता है वो बहुत ज़्यादा कम ग्रेड के होते हैं, बहुत ज़्यादा हार्श होते हैं और वो स्पार्क प्लग को जल्दी घीस देते हैं। उसके बजाय आप एक आदत बना लीजिए, आप जो ऑटोमोबाइल ग्रेड के 400 या 600 ग्रेड के सैंड पेपर होते हैं उनसे उनका कार्बन क्लीन कीजिए। इससे कार्बन भी अच्छे से क्लीन हो जाएगा जितना भी उसमें डिपॉजिट हुआ होगा। स्पार्क प्लग होंगे वो घिसेंगे भी नहीं। और इसी तरह अगर आपके स्पार्क प्लग ज़्यादा पुराने हैं, चालीस हज़ार किलोमीटर से ज़्यादा चल जाएँ या फिर रिकमेंडेड हो जितना आपके गाड़ी के यूज़र मैनुअल में और सेम आप उसी कंपनी के स्पार्क प्लग का यूज़ कर रहे हैं तो आप उनको यूज़र मैनुअल के अकॉर्डिंग चेंज करा सकते हैं। उसके बाद आ जाता है उसमें आपका engine oil filter हर सर्विस पे चेंज होगा। जब भी आप engine oil चेंज करें अपनी गाड़ी का, चाहे आप सर्विस से पहले ही कर ले रहे हैं या किसी भी वजह से कर, आप गाड़ी में कोई काम करा रहे हैं और आपने उसका engine oil चेंज किया, तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है कि engine oil का जो फ़िल्टर होता है वो तो आपको चेंज करना ही करना है, उसको चेंज के बिना नया engine oil मत डालना। तो ये जो चीज़ है ना, गाड़ी का engine oil और engine oil फ़िल्टर, ये तो आपका हर सर्विस में चेंज होगा। उसके अलावा आ जाता है आपका एयर फिल्टर। देखिए, कोई लोग कहते हैं एयर फिल्टर को हमेशा चेंज करना चाहिए, लेकिन मैं आपको यहाँ पर एक चीज़ बताना चाहूँगा। देखिए, अगर आपकी गाड़ी बहुत कम चलती है और अगर ऐसी जगह चलती है जहाँ का जो इन्वायरमेंट है क्लीन है, जहाँ ज़्यादा डस्ट नहीं होती, जहाँ ज़्यादा धूल नहीं होती है, तो आप उसको एक सर्विस बाद क्लीन करके रीयूज़ कर सकते हैं। वो सब डिपेंड करता है आपकी गाड़ी का एयर फिल्टर की कंडीशन कैसी है। अगर उसमें ज़्यादा धूल मिट्टी है तो उसको आप हर सर्विस पे चेंज कीजिए, और हर सर्विस पे चेंज ही नहीं करना होता है। जो आपका एयर फिल्टर होता है गाड़ी का, उसको आपको सर्विसिंग आने से पहले भी, अगर आप ऐसी जगह गाड़ी चला रहे हैं जैसे मैंने आपको बोला जहाँ काफ़ी ज़्यादा धूल मिट्टी है, काफ़ी ज़्यादा पोल्यूशन है, वहाँ आपको उसको तीन हज़ार, दो हज़ार किलोमीटर में जब भी आपको मौका मिले उसको आपको साफ़ कर लेना। जितना ज़्यादा आपका एयर फ़िल्टर साफ़ होगा उतनी ज़्यादा आपकी गाड़ी की परफॉर्मेंस अच्छी होगी और उतनी ज़्यादा आपकी गाड़ी ना खुल के चलेगी। तो ये चीज़ आ गई। उसके बाद आ जाता है गाड़ी का केबिन फ़िल्टर। केबिन फ़िल्टर यानी कि एसी फ़िल्टर। एसी फ़िल्टर आपको ज़रूरत नहीं है कि आप हर सर्विस में उसको चेंज कराएँ, आप उसको क्लीन कर लीजिए। और एक चीज़ और है, जो आपका केबिन फ़िल्टर होता है उसमें ना बाहर से जो भी आपका काउल लगा होता है, काउल से अंदर जितने अगर आपकी गाड़ी लगातार पेड़ों के नीचे खड़ी रहती है तो पत्ते या फिर कुछ भी है उस पर जाके कलेक्ट हो जाता है, ठीक है। तो वो भी आपको साफ़ करना है, उसको आपको क्लीन कर लेना है। अगर वो काफ़ी ज़्यादा पुराना हो गया, चोक हो गया है, तो भी उसको भी आपको रिप्लेस कर लेना है, ठीक हो गया। तो उसके बाद आ जाते हैं आपकी गाड़ी के बाकी चीज़ों में, जैसे कि आपकी गाड़ी का कूलेंट। अब कूलेंट आपको कब चेंज करना है? कूलेंट आप देखिए, सबसे पहले तो आपको ये चीज़ करनी है कि आपकी गाड़ी के कूलिंग सिस्टम यानी कि रेडिएटर में और रिजर्वायर में हमेशा कूलेंट ही आपको फिल करना है जब भी आप गाड़ी की सर्विस कराएँ। और कूलेंट फिल करने के बाद भी आपको उसको रेगुलर चेक करते रहना है कि कहीं कूलेंट कम तो नहीं हो रहा है। अगर कम हो रहा है तो उसको आपको टॉपअप करते रहना है। कभी भी कम कूलेंट के साथ गाड़ी मत चलाना, वो आपकी गाड़ी के इंजन के लिए हार्मफुल हो सकता है। अब उसको आपको चेंज कब करना होता है? दो साल में। अगर आपकी गाड़ी का कूलेंट दो साल चल गया है तो आप उसको चेंज कर लिए। उसके बाद आ जाता है ब्रेक ऑयल। देखिए ब्रेक ऑयल को भी आपको लगातार चेक करते रहना है। उसमें आपको क्या चेक करना होता है? उसमें आपको चेक कर लेना होता है कि जो उसका टॉप लेवल, उसका जो लेवल है वो चेक कर लेना होता है, ज़्यादा कम तो नहीं हो रहा। देखिए अगर थोड़ा बहुत कम हो रहा है काफ़ी गाड़ी चलाने के बाद तो कोई दिक्कत नहीं है, आपके जैसे जैसे ब्रेक पैड घिसते हैं तो थोड़ा थोड़ा ऑयल का जो लेवल होता है डाउन जाता है। लेकिन अगर ज़्यादा कम हो रहा है तो इसका मतलब मास्टर सिलेंडर है वहाँ कोई लीकेज है, तो वहाँ आपको खास ध्यान दे लेना है। और अगर कोई लीकेज है तो उसको जल्द से जल्द आपको सही करना है। वो सही किस तरीके से हो सकता है? मास्टर सिलेंडर की किट रिप्लेस करके या मास्टर सिलेंडर रिप्लेस करके। उसके बाद बात कर लेते हैं गियर ऑयल की। देखिए गियर ऑयल ऐसा रहता है ना, कई लोग कहते हैं कि जितनी गाड़ी चल रही है, मतलब गाड़ी के लाइफ टाइम के साथ साथ गियर ऑयल भी चल जाता है। कई लोग कहते हैं बीस हज़ार, तीस हज़ार, चालीस हज़ार, पचास हज़ार किलोमीटर में। लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूंगा आप अपनी गाड़ी में यूज़र मैनुअल में जो लिखा है उसके अकॉर्डिंग ही उसको चेंज कीजिए। अगर आप उसको चेंज कर लेते हैं बाहर आफ्टर मार्केट गियर ऑयल के साथ तो आपको उसको तीस हज़ार, चालीस हज़ार किलोमीटर में आपको उसको चेंज कर लेना है। और गियर ऑयल चेंज करने के लिए ना आपको थोड़ा, अगर आपके पास मारुति की गाड़ी है तो आपको इस तरीके के स्पेशल टूल्स की ज़रूरत पड़ेगी, बहुत सस्ता सा आ जाता है। और गियर ऑयल रिप्लेस करने से पहले हमेशा एक चीज़ का ध्यान दीजिए कि कभी भी आप जो उसका ड्रेन वाला बोल्ट होता है उसको मत खोलिए। अगर आप ड्रेन कर लेंगे ना, पता चला कि आपका जो फिलर वाला बोल्ट है वो आपका स्लिप हो गया तो फिर आपको बड़ी दिक्कत हो जाएगी। फिर आपको जो उसकी ब्रीदर होज होती है इंजन बे के अंदर, वहाँ से आपको फिलअप करना पड़ेगा गियर ऑयल। उससे ना काफ़ी मैसी हो जाता है, वो काफ़ी ज़्यादा फैल जाता है। तो हमेशा कोशिश कीजिए कि पहले जो उसका फिलर वाला बोल्ट है आप उसको खोलें, उसको ढीला कर लें और अच्छे से ढीला करें। पहले जो सॉकेट होता है उसको अच्छे से आप बैठा लें, उसके बाद आप ढीला करें जो उसका जो ड्रेन बोल्ट होता है उसको। अब आ जाते हैं गाड़ी की जो बेल्ट होती है उनमें, जैसे कि गाड़ी की, अगर आपकी गाड़ी में दो बेल्ट लगी, जैसे इसमें एसी के लिए अलग है और अल्टरनेटर के अलग है। तो इसमें आपको कितना करना है, देखिए चालीस पचास हज़ार आपकी गाड़ी चल जाती है तो आपको इनको चेक करना है। अगर इनमें क्रैक्स हैं कोई भी, ये डैमेज होना स्टार्ट हो गई है तो इनको आपको रिप्लेस करा लेना है। अगर और अगर ये ढीली है, ढीली होने में आपको पता चल जाएगा, जैसे आप अपनी गाड़ी चलाएंगे पहले गियर में तो ये आवाज़ करेंगी, तो इसका मतलब ये ढीली है, तो आप इनको टाइट कर लीजिए। इसके बाद आ जाती है गाड़ी की टाइमिंग बेल्ट। देखिए तो अगर आपकी गाड़ी में टाइमिंग बेल्ट या टाइमिंग चेन जो भी है और आपकी गाड़ी एक डेढ़ लाख किलोमीटर चल गई है या उससे ज़्यादा चल गई है, तो एक बार आप उसको सर्विस सेंटर पर ज़रूर दिखा लीजिए, क्योंकि टाइमिंग बेल्ट या फिर टाइमिंग चेन ऐसी चीज़ें होती हैं जो अगर एक बार टूट गई ना तो आपकी गाड़ी वहीं पर खड़ी हो जाएगी, तो वो आपके लिए दिक्कत हो सकती है। तो अगर आपकी गाड़ी एक डेढ़ लाख किलोमीटर चल गई है तो एक बार उसे ऑथोराइज सर्विस सेंटर में या फिर आपके जो भी मैकेनिक हो उसको ज़रूर दिखा लीजिए। उसके बाद आ जाते हैं गाड़ी में जितने सारे होस पाइप्स होते हैं, यानी कि सारे रबर पार्ट्स होते हैं, जैसे कि आपके जितने होस पाइप्स होते हैं उनको आपको लगातार चेक करते रहना है। अगर उनमें कोई भी क्रैक दिखे, ज़्यादा पुराने हो गए, सात आठ साल पुराने हो गए, तो उनको भी आपको रिप्लेस कर लेना है। उसके बाद जैसे आपकी गाड़ी के में ब्रेक रबर होसेज होते हैं, तो अगर आपकी गाड़ी आठ दस साल पुरानी हो गई, वैसे उनको रिप्लेस बहुत कम लोग करते हैं, लेकिन अगर आपकी गाड़ी ज़्यादा पुरानी है तो आपको उनको भी लगातार चेक करते रहना। लेकिन ये वैसे तो एक बात है ना कि बहुत ज़्यादा मजबूत पाइप होते हैं, इनके अंदर काफ़ी लेयर्स होती हैं, ये इतनी जल्दी डैमेज नहीं होते, ना ही ये ख़राब होते इतनी जल्दी, बट आपको लगातार इनको भी चेक करते रहना है। आठ दस साल पुरानी अगर आपकी गाड़ी हो गई और इनमें अगर आपको कोई भी क्रैक दिखे तो इनको भी आपको रिप्लेस कर लेना होता है। उसके बाद ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जो आपको रिप्लेस करने की ज़रूरत नहीं पड़ती हैं या वो जब कभी ख़राब हो जाएँ तभी आपको चेंज करने की ज़रूरत पड़ती है। उनमें आ जाते हैं आपकी गाड़ी के जितने भी कंट्रोल आर्म्स हो जाते हैं, बुशेज हो जाते हैं, आपकी गाड़ी की क्लच प्लेट हो जाती हैं, ये सारी चीज़ें कुछ ऐसी होती हैं जिनको आपको तभी चेंज करना होता है जब ये ख़राब हो जाती है। जैसे देखिए कंट्रोल आर्म्स हो गई, सस्पेंशन हो गया, सॉकर हो गए, चाहे वो फ्रंट के स्ट्रट्स हो गए, पीछे के सॉकर हो गए। और स्प्रिंग में तो ये सीन हो जाता है ना, जो रियर स्प्रिंग होता है, कॉइल स्प्रिंग, उसमें ये होता है अगर ज़्यादा बैठ जाए वो, अगर वो बैठने लग जाए, आपको लग रहा है कि आपकी गाड़ी के स्प्रिंग ज़्यादा बैठ गया, आपकी गाड़ी की हाइट डाउन जा रही है, तो आप कॉइल स्प्रिंग जो होते हैं उनको भी आपको चेंज कर लेना होता है। इसके अलावा गाड़ी के वाइपर्स आ जाते हैं। वाइपर्स तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप हर सीजन बदलिए, क्योंकि ऐसा होता है ना जब भी गाड़ी के वाइपर होते हैं वो शीशे से लगातार टच रहते हैं, तो शीशा गर्म, मतलब विंडशील्ड से लगातार टच रहते हैं, गर्म भी होता है, ठंडा भी होता है, तो ये सब उनको टॉलरेट करना पड़ता है ऐसा मौसम उनको। तो फिर इस वजह से एक सीज़न चलाइए, उनको रिप्लेस कर दीजिए, उनको ज़्यादा लंबा भी नहीं चलाना होता है। उसके बाद आ जाती है आपकी कार की बैटरी। देखिए कार की जो बैटरी होती है नॉर्मली तीन चार साल जाती है, अब वो कभी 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 ऐसा भी होता नहीं भी चलती है, ये डिपेंड करता है अगर आपने गाड़ी में ज़्यादा हैवी लोड डाल रखा है, बैटरी पे ज़्यादा लोड है, या आपने उसकी प्रॉपर केयर नहीं करी, अगर वो उसमें बैटरी का पानी कम है आपने नहीं डाला, तो हो सकता है कि बैटरी जल्दी ख़राब हो जाए, लेकिन यूजुअली चार पाँच साल चल जाती है। उसके बाद आ जाते हैं गाड़ी के ब्रेक शू। देखिए रियर ब्रेक शू आपके बहुत ज़्यादा चल जाते हैं, तो आपको ज़रूरत भी नहीं कि आप उसको हर सर्विस में या फिर रेगुलर मेंटेनेंस में उसको चेंज करें, बट हाँ आपको उसको क्लीन कर लेना होता है। उसके अलावा आ जाते हैं ब्रेक पैड। देखिए ब्रेक पैड आपके तीस चालीस हज़ार किलोमीटर चल जाते हैं नॉर्मली, लोग तो बहुत ज़्यादा भी चला देते हैं, लेकिन डिपेंड करता है कि आप किस तरीके से गाड़ी चला रहे हैं, इसी तरीके से आपकी गाड़ी के ब्रेक पैड भी चलते हैं।